Introduction to biotechnology जो कि आपका Class 9 का चैप्टर नंबर 17 है, इससे हम स्टार्ट कर रहे हैं लेक्चर नंबर 3। लेक्चर 1 और 2 ऑलरेडी कवर्ड है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेक्चर नंबर 3 में हम इस चैप्टर को खत्म कर देंगे। हम देखेंगे पेज 202 टू 207 पे आने वाले सारी चीजों के बारे में। इस चैनल पे ये सारे चैप्टर्स भी कवर्ड है, इन सभी का प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इनके नोट्स आपको मिल जाएंगे हमारे Telegram Channel पे। My name is Shubham Jha, an educator by choice, summary coach and creative learner, and तुम सबका प्यारा भाई। अब हम सीधे शुरू करते हैं इस चैप्टर को। मेरे प्यारे सुपर लर्नर्स, इस टाइम में जो हम पढ़ने वाले हैं वो है biotechnolgy के बारे में। तो देखो, कुछ सेल्स हमारे बॉडी के ऐसे होते हैं, कुछ सेल्स लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर ऐसे होते हैं जो टोटीपोटेंट होता है। अब तुम सोच रहे हो कि भैया ये रोटीपोटेंट, टोटीपोटेंट का मतलब क्या होता है? तो टोटीपोटेंट मतलब होता है cell capable of giving rise to new cell. एक ऐसा सेल जो कैपेबल है नए सेल को जन्म देने के लिए, इसी चीज को बोला जाता है टोटीपोटेंट सेल। ऐसे सेल को क्या कहा जाता है? Totipotent cell. अभी बात को ध्यान से समझना। टोटीपोटेंट मतलब मैंने तुम्हें बता दिया that if provided proper environment, ऐसे सेल को अगर हम प्रॉपर एनवायरनमेंट दे देते हैं, a new organism can grow from this cells. In cell से एक नया ऑर्गेनिज्म ग्रो कर सकता है। Varieties of high yielding crops, इसमें से हम हाई यील्ड, हाई यील्ड मतलब क्या हो रहा है यहाँ पे? यील्ड इसका मतलब क्या होता है कि जिससे उपज बढ़ाई जा सके। समझ में आ रहा है तुम्हें? जैसे मान लो कि हम, अ, गेहूं उगा रहे हैं तो ज्यादा गेहूं उगा सकते हैं, ऐसे क्रॉप्स को हम उगा सकते हैं यूजिंग this sales. साथ ही साथ न्यू स्पीसीज ऑफ एनिमल्स को भी इंट्रोड्यूस किया जा सकता है या फिर लाया जा सकता है, और बहुत सारे वैक्सीन्स भी प्रोड्यूस किए जा सकते हैं इस टेक्नोलॉजी का यूज करके, इस टाइप के सेल्स का इस्तेमाल करके। अभी आगे बढ़ते हैं। ये सब चीजों ने एक नया ब्रांच ऑफ साइंस को लाया, एक नए ब्रांच ऑफ बायोलॉजी को लाया, जिसको हम क्या बोलते हैं? biotechnolgy. अब मैं आपको आगे जाकर के biotechnolgy को डिफाइन करके बताऊंगा। तो देखिए, biotechnolgy को समझने से पहले, उसके डेफिनेशन को समझने से पहले ये बात को देखो। With the help of this technique, इस टेक्निक की मदद से it has become possible to produce plants and animals bearing some new characteristics in addition to their natural one. मतलब इस टेक्निक की मदद से हम एक नए प्लांट और एनिमल्स को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, प्रोड्यूस कर सकते हैं, जिनके पास कुछ नए कैरेक्टरिस्टिक होंगे, मतलब पुराने के मुकाबले कुछ बेहतरीन, ठीक है, और भी ज्यादा कैरेक्टरिस्टिक उनके साथ हो सकते हैं। अब इसको आप हाइब्रिड भी बोलते हो कुछ केसेस में। हर चीज को अच्छे से समझना है तो biotechnolgy को डिफाइन कैसे करेंगे? देखिए, the technique of bringing about improvements in the living organism by artificial genetic change. एक ऐसी टेक्निक जिसमें हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स में इंप्रूवमेंट ला रहे हैं, लेकिन कैसे? आर्टिफिशियली जेनेटिक चेंजेस करके, एंड बाय हाइब्रिडाइजेशन, मतलब उसको हम हाइब्रिड कर रहे हैं for the welfare of human beings. इसका मेन गोल क्या है हमारा?
ह्यूमंस वेलफेयर, भलाई के लिए, ठीक है, are together called as biotechnology. इसको हम टुगेदर क्या कहते हैं, एक साथ मिलाकर के अगर मैं बोलूं तो इसको क्या बोलेंगे, biotechnolgy. अब ध्यान से समझना, it include techniques of genetic engineering. इसमें जेनेटिक इंजीनियरिंग होता है, मतलब कि अगर मान लो कि तुम्हारे शरीर के किसी जीन पे कोई डिफेक्ट है तो उसको सही किया जा सकता है। ये टिश्यू कल्चर के काम आता है। टिश्यू कल्चर को मैं बहुत डिटेल में समझाने वाला हूं यहाँ पे। इसके अलावा कैश क्रॉप्स को उगाने के लिए काम आता है। कैश क्रॉप्स वो क्रॉप्स होते हैं जो एक फार्मर उगाता है ज्यादा पैसे कमाने के लिए। साथ ही साथ वैरायटीज ऑफ कैश क्रॉप, जैसे कि ये बहुत सारे कैश क्रॉप के वैरायटी हम उगा सकते हैं। इसके अलावा increase in the abilities of plant to withstand environmental stress. अभी एनवायरनमेंट में बहुत सारे स्ट्रेस हो सकता है, हाँ, ज्यादा बारिश हो सकती है, कुछ ज्यादा धूप हो सकता है। तो जो biotechnolgy के थ्रू जो हम हाइब्रिड क्रॉप्स उगाएंगे उनके पास एक एबिलिटी होगी ये एनवायरमेंटल स्ट्रेस को झेल जाने की। <laughs> साथ ही साथ सॉरी, इससे हम वैक्सीन प्रोड्यूस कर सकते हैं। वैक्सीन प्रोडक्शन में biotechnolgy का इस्तेमाल किया जा सकता है। Early diagnosis of congenital diseases. Congenital diseases मतलब होता है डिसऑर्डर एग्जिस्टिंग एट और बिफोर बर्थ। जो तुम्हें पता है कि हाँ मेरे पेरेंट्स में तो मुझे आने ही वाला है, तो उन चीजों को अर्ली डायग्नोसिस किया जा सकता है और उनका इलाज भी शुरू किया जा सकता है। अच्छा देखो, ऑर्गन ट्रांसप्लांट में काम आता है, मतलब मेरा किसी ऑर्गन को अगर मुझे किसी और को डोनेट करना है, जो कि कुछ ऑर्गन होते हैं कि हाँ ये ये ऑर्गन ही आप डोनेट कर सकते हो, तो उसमें काम आ सकता है। फिर कैंसर रिसर्च में काम आता है और ऐसे बहुत सारे यूजफुल एप्लीकेशंस हैं biotechnolgy के। प्यारे बच्चों, आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी चीज बताना चाहूंगा मैं आपको कि यहाँ पे मैंने बहुत सारी फ्री कंटेंट तुम्हें दिए हैं, बट एक चीज है जो मैं तुम लोगों के लिए करना चाहता हूं और वो है मेरा पर्सनल मेंटोरशिप। तुम्हें ये लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, इसका एक सिंपल सा डिसीजन है। तुम्हें अगर लाइफ में किसी भी पॉइंट पे अगर फील हुआ है कि हाँ मुझे अगर कोई हेल्प कर देना, कोई जो मेरा सीनियर हो, जो मेरा बड़ा भाई हो, अगर वो मुझे गाइड कर दे, मुझे हर एक चीज के बारे में बता दे, तो मैं लाइफ में मचा दूंगा। तो ये तुम्हारे लिए है। बाकी ये सारे बेनिफिट्स तो पानी कम चाय है। तो देखो, आपके पास मेरा पर्सनल मेंबर नंबर होगा तो आप कभी भी मुझसे बात कर सकते हो। डेडिकेटेड स्टडी प्लानर बनाएंगे, आपको करियर गाइडेंस दिया जाएगा, वन टू वन डिस्कशन करेंगे आपके सभी प्रॉब्लम्स पे, इंप्रूवमेंट रिपोर्ट मिलेगा और बहुत सारी बेनिफिट्स है। भैया इसका पैसा कितना लगेगा? देखो यार, पैसे नहीं आने चाहिए बीच में, बट पैसों से क्या होता है ना कि फिल्टर हो जाता है। पैसा is like a filter, बहुत मजबूत फिल्टर। उससे वही लोग आते हैं जिनको सच में जरूरत होती है और टाइम पास नहीं होता है। तो आप लोग ये डिस्काउंट कोड यूज कर सकते हो विनर, कुछ ही सीट्स हैं और आप आ सकते हो, link is in the description. जब आप विनर ये कोड लगा दोगे और अगर ये लग रहा है, मतलब मान लो कि सीट खाली है, अगर ये नहीं लग रहा है तो समझ जाओ सीट भर गया है सारे, ठीक है। तो विनर ये कोड लगाना, 199 का 99 हो जाएगा, फॉर मंथ नहीं, फॉर अ ईयर, पूरे एक साल के लिए आपको बस 99 रुपीज देना है। तो ये जब तक कोड एप्लीकेबल है तब तक ये अमाउंट चलेगा, उसके बाद खत्म। तो प्लीज ये कोड लगा लेना एंड एक साल का 99 is not a big amount. चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले टॉपिक पे चलते हैं जो है हमारा टिश्यू कल्चर। अब टिश्यू कल्चर को ध्यान से सुनना। एक साइंटिस्ट है जिनका नाम था फेडरिक।
फ्रेडरिक ने कुछ अच्छी चीजें करी थी, जैसे समझो he was a British botanist, मतलब जो प्लांट्स के बारे में स्टडी करते हैं। अब इन्होंने कैरेट से रिलेटेड कुछ किया था। He had shown that cells and tissues can be grown ex vivo. अभी एक्स वाइवो मतलब वीवो मतलब क्या होता है, आउटसाइड एन ऑर्गेनिज्म। मतलब मेरा कोई जो सेल है ना वो मेरे शरीर में ही ग्रो हो ऐसा नहीं है, मेरा कोई टिश्यू मेरे शरीर में ही ग्रो हो ऐसा नहीं है, मैं बाहर रख के लैब में भी उसको ग्रो कर सकता हूं। To prove this he isolated the cells from a carrot root. तो इसको प्रूव करने के लिए इन्होंने कैरेट, गाजर के रूट से कुछ सेल्स निकाल लिए, ठीक है, कुछ टिश्यूज निकाल लिए, and cultured them in a nutrient medium, और उसको एक न्यूट्रिएंट मतलब एक जहां पे न्यूट्रिशन है उस मीडियम में उसको उगा करके दिखाया। अब देखिए, he also prove that each cell has the ability to produce a new plant. इन्होंने ये भी दिखाया कि हर एक सेल के पास एक एबिलिटी होती है नए प्लांट को प्रोड्यूस करने के लिए। अब ex vivo growth of cells and tissues in aseptic, aseptic, aseptic and nutrient rich medium is called as tissue culture. तो जब मतलब हमने इसको क्या किया, डिस्टिल्ड कर दिया, मतलब सिंपली इसको अच्छे से साफ वाफ किया है, ठीक है, और न्यूट्रिएंट रिच मीडियम में डाला गया है, तो उसको हम टिश्यू कल्चर बोलते हैं। अब लिक्विड, सॉलिड या फिर gel like medium prepared from agar, ठीक है, तो एगार नाम का एक चीज है जो न्यूट्रिशन रिच होता है, इससे हम लिक्विड, सॉलिड या जेल लाइक मीडियम प्रिपेयर करते हैं और इसके अंदर ये जो एगर है इसके अंदर फिर हम उसको ग्रो करते हैं, which supplies nutrients and energy necessary for the tissue culture used in this technique. ये क्या करता है, आपको वो न्यूट्रिएंट्स देता है या फिर जो भी चीजें चाहिए टिश्यू कल्चर के समय वो प्रोवाइड करता है। अब ध्यान से समझना, nowadays complete organism can be developed from a single cell. आज के टाइम में पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म एक सिंगल सेल से उगाया जा सकता है और from tissue with the help of tissue culture technique, या फिर एक टिश्यू या सेल से एक पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म उगाया जा सकता है, लाया जा सकता है with the help of tissue culture. Detail में समझते हैं टिश्यू कल्चर को। तो मान लो मेरे पास एक सोर्स प्लांट है, मतलब एक प्लांट है मेरे पास जो कि एक सोर्स प्लांट है, मतलब मुझे इस प्लांट को उगाना है, ठीक है, इस प्लांट के जैसा दूसरा प्लांट बनाना है, बट इस प्लांट में रख करके नहीं, मुझे टिश्यू कल्चर के द्वारा करना है। तो मैं सबसे पहले क्या करूंगा, मैं एक बल्ब कॉर्न सोर्स प्लांट ले लूंगा, मतलब सिंपली मैं एक सोर्स प्लांट में से एक बल्ब कॉम ले रहा हूं, इन द सेंस मतलब यहां से मैंने कुछ तो एक टिश्यू उठा लिया जो टोटीपोटेंसी दिखा सकता है। अब उसको मैं क्या करूंगा, प्राइमरी ट्रीटमेंट करूंगा एगार के अंदर, ठीक है। तो एगार सॉल्यूशन के अंदर या फिर जेल लाइक सॉलिड जो भी मैंने आपको पीछे बताया था उसके अंदर इसका प्राइमरी ट्रीटमेंट होगा, मतलब इसको बेसिकली न्यूट्रिएंट्स दिया जाएगा जिससे क्या कर सकता है, ये बढ़ सकता है। इसके बाद मैं क्या करूंगा कि इसका रिप्रोडक्शन एंड मल्टीप्लिकेशन होने लगेगा इसके अंदर, मतलब ये अपने आप को डिवाइड करने लगेगा, सेल्स डिवाइड करके दूसरे सेल्स बनने लगेंगे और ये ग्रोथ दिखाएगा। यहाँ पे शूटिंग एंड रूटिंग होगा, मतलब नीचे की तरफ रूट्स निकलेंगे और फिर ऊपर की तरफ शूट्स निकलेगा स्टीम। उसके बाद क्या होगा कि इसका मैं प्राइमरी हार्डनिंग करूंगा, मतलब इसको वहां से निकाल करके मैं जमीन में डालूंगा कि थोड़ा और ग्रो कर सके। बाय the way जब मैं ये कर रहा हूं तो मैं इसको रिक्वायर्ड न्यूट्रिएंट जरूर दूंगा टाइम टू टाइम, और उसके बाद मैं इसका सेकेंडरी हार्डनिंग करूंगा और इस तरीके से मेरे पास ये सोर्स प्लांट जैसा दूसरा एक और प्लांट आ जाएगा। तो this is about tissue culture. I really hope कि तुम्हें समझ में आया होगा। अब मेरा एक सवाल है तुमसे, cells capable of giving rise to any cell type is called as dash. तुम्हें ए बी सी डी जो भी इसका आंसर है नीचे कमेंट्स में बताना है, एंड हाँ, इन वीडियोस को शेयर भी करना है। अगला है tissue culture use nutrients rich medium, nutrients medium which is called as dash. तुम्हें इसका भी आंसर नीचे कमेंट्स में बताना है। एंड I really hope कि यहां तक तुम्हें सारी चीजें एकदम क्रिस्टल क्लियर समझ में आ गई हैं। इतनी सारी चीजों के बारे में पढ़ने के बाद मैं तुम्हारे साथ एक छोटी सी चीज शेयर करना चाहता हूं। प्यारे सुपर लर्नर्स, मैं अनअकैडमी पे भी पढ़ा रहा हूं और हाँ, मार्च के महीने से मैं क्लास नाइन्थ की भी लाइव लेक्चर लूंगा जो कि एब्सोल्युटली फ्री होने वाले हैं। मेरे सारे अपकमिंग लाइव लेक्चर के लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उस क्लास में इनरोल करने के लिए आपको जो एक इनवाइट कोड यूज करना है वो है SJSUPER10। इसके अलावा मैं बताना चाहता हूं कि एक मेरा बैच कोर्स शुरू है राहुल सर और सुयोग सर के साथ, जहां पे मैथ्स, साइंस और सोशल साइंस के सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट वाया पोल्स कवर किए जा रहे हैं। और हाँ, तुम इस कोर्स में आ सकते हो। अगर तुम्हें क्लास नाइन का subscription लेते हो, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ फ्री मिल जाता है। कल ही मेरे एक स्टूडेंट ने लिया using my code SJSUPER10, तुम भी ले सकते हो। All the links are in the description, don't forget to apply my code. चलिए आगे बढ़ते हैं। प्यारे बच्चों, अभी जो हमें टॉपिक पढ़ना है वो है changes in agricultural management due to biotechnology. ध्यान से समझना, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप, जिसको जीएम क्रॉप्स भी बोला जाता है, are being produced by introducing changes in DNA of natural crops. मतलब जो नेचुरल क्रॉप्स का डीएनए है उसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया और उससे एक जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप, जिसको जीएम क्रॉप भी बोला जाता है, वो प्रोड्यूस किया जाता है। ध्यान से देखना, normally such varieties are not found in nature. अब जो हम जीएम क्रॉप्स प्रोड्यूस कर रहे हैं वो नेचर में नॉर्मली नहीं मिलेगा। और देखो, ये जो न्यू वैरायटीज है produce artificially, different useful character introduce in such variety. मतलब क्या बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि हम जो नया वैरायटी प्रोड्यूस कर रहे हैं जेनेटिकली मॉडिफाई करके, उसके अंदर और उसके अंदर हम और यूजफुल कैरेक्टरिस्टिक डालेंगे। ये जो कैरेक्टरिस्टिक होगा ये इनको हेल्प करता है। अब जो नेचुरल वाले होते हैं ना, वो स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट नहीं झेल पाते हैं, वो ड्राई फैमिन, चेंजिंग क्लाइमेटिस के अगेंस्ट मतलब विथस्टैंड ही कर पाते हैं। लेकिन ये जो जीएम क्रॉप्स होते हैं ये विथस्टैंड कर पाएंगे, इसको झेल सकते हैं। इसके अलावा ये एडवर्स कंडीशन में फिर उग पाएंगे, right. GM crops can grow in any such adverse condition. ये जो जीएम क्रॉप्स होते हैं बच्चों, ये ज्यादा रेजिस्टेंट होते हैं towards insect, pests, pathogen, chemical weedicides etcetera. ठीक है, तो इसके ऊपर यहां पे देखिए, useful of harmful use of harmful chemical like pesticides can be avoided, क्योंकि ये नेचुरली ज्यादा जेनेटिक है, क्योंकि हमने इसके जीन्स में चेंज किया है, तो हमें ऊपर से कोई चीज डालने की कोई खास जरूरत नहीं है। इसके अलावा देखो, due to use of seeds of GM crops, GM crop से जो प्रोड्यूस, जीएम मतलब जेनेटिकली मॉडिफाइड, इनसे जो हम सीड्स प्रोड्यूस करेंगे, there is improvement in the nutritive value and decrease in loss of crop. मतलब कि जो न्यूट्रिटिव वैल्यू है वो बढ़ जाएगा और क्रॉप का लॉस घट जाएगा।
अब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, as seeds are of better quality of crops, in crops के जो सीड्स होंगे वो बेटर क्वालिटी के होंगे, are being produced, farmers will farmers all over the world are cultivating the GM crops on a large scale. तो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप फार्मर भी ज्यादा कल्टीवेट कर रहा है क्योंकि उसका ज्यादा प्रॉफिट है। फिर देखो there the area under cultivation is increasing, जितना एरिया है उसमें कल्टीवेशन बढ़ रहा है तो area under the cultivation is increasing. High yielding varieties of GM crops like banana, maize, rice, potato, soybean, tomato, apple, cotton, brinjal, papaya, beet, rose, tobacco, wheat etcetera are available. बच्चों ये सारे एग्जांपल मैंने तुम्हें दिखा दिए हैं, तुम्हें नोट्स मिल जाएगा, तुम डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। देखो बच्चों, पेस्ट रेजिस्टेंट मतलब जो पेस्ट्स होते हैं उससे resistance genes have been introduced in some of this GM crops. Example के लिए है मॉन 810 एंड मॉन 863, ये मेज है। साथ ही साथ फ्लोरा, गोल्डन राइस, वेस्टिव गोल्ड, इसके अलावा वैशाली जो कि एक टोमेटो की वैरायटी है, बीटी कॉटन एक्सेट्रा। प्यारे बच्चों, in this way green revolution is being achieved through the tissue culture. अब तुम बोलोगे भैया ये ग्रीन रिवॉल्यूशन मतलब क्या होता है, तो research and development to increase the agricultural production, इसको हम ग्रीन रिवॉल्यूशन कहते हैं। I really hope कि यहां तक तुम्हें समझ आया होगा। हमारे कंट्री जैसे कि इंडिया में विद अ ह्यूज पॉपुलेशन, क्योंकि यहाँ का पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, uh, uh, <laughs> एक minute, sorry, in our country like India with a huge population in meeting with the success in producing sufficient food grain for all. मतलब यहाँ पे बोला ये जा रहा है कि ग्रीन रिवॉल्यूशन के कारण, ये जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के कारण ज्यादा प्रोडक्शन हो रहा है और पॉपुलेशन की नीड पूरी हो रही है खाने पीने की। In GM crop, GM stands for. तुम्हें नीचे कमेंट में आंसर बताना है। Research and development to increase agriculture production is called as dash revolution, white, black, green, none of this. तुम्हें नीचे कमेंट्स में बताना है। प्यारे बच्चों, हमारा एक चैनल है जिसका नाम है एसजे टॉक और इजी लर्निंग, इन दोनों को भी Subscribe कर लेना क्योंकि एक पे लाइव लेक्चर्स आता है और एक पे मेरी जन्म कुंडलियां आती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम दूसरे टॉपिक पे जाएंगे, application of biotechnology in floriculture, मतलब फूल उगाना, नर्सरीज पेड़ पौधे उगाना, एंड फॉरेस्ट्री जंगल उगाना। देखिए, nurseries are necessary for various purposes like growing gardens on a large scale, afforestation, इसके अलावा reforestation, seedling have to be supplied in large number for all those purposes. अभी जो भी तीन पर्पसेस के बारे में हमने बात की है, सीडलिंग चाहिए, राइट, छोटे-छोटे पेड़ चाहिए लगाने के लिए। It is profitable in such cases to produce plantlets with the help of tissue culture technique. अब इस समय अगर हम टिश्यू कल्चर का इस्तेमाल करते हैं पेड़ उगाने के लिए तो ये बहुत ही ज्यादा प्रॉफिटेबल होता है। एक पहला देखो कुछ कुछ पॉइंट्स है टेक्स्ट बुक के जिसको मैं कवर कर रहा हूँ। Tissue culture can be used to grow those plant on a large scale which bear flower, fruits and excellent quality. Tissue culture का हम इस्तेमाल करेंगे तो फ्लावर, फ्रूट, प्लांट जो भी एक्सीलेंट क्वालिटी का होता है उसको हम प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, fully grown plants can be produce in shorter duration. थोड़ा बड़ा प्लांट जो कि थोड़ा फुल्ली ग्रोन है, ठीक है, उसको हम बहुत ही कम समय में उगा सकते हैं।
तीसरा पॉइंट है, plants can be grown on a large scale even if means of pollination और germination seeds are not available. मतलब कि अगर पॉलिनेशन नहीं हो रहा है, जर्मिनेशन नहीं हो रहा है, जो नेचुरल तरीका होता है, फिर भी हम प्लांट्स को उगा सकते हैं। इसका एग्जाम्पल है ऑर्चिड्स और pitcher plant do not germinate but this plants can be easily produced by the means of tissue culture. Simple है। अगला देखो क्या लिखा हुआ है, in a bioreactor cells can be grown in more nutritive medium and protected from pathogen. ज्यादा न्यूट्रिटिव मीडियम में हम प्लांट्स को उगा सकते हैं और हम उसको पैथोजन से क्या कर सकते हैं प्यारे बच्चों, प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं। अब अगला पांचवा पॉइंट देखिए क्या है, large number of seedling plantlets can be produced in short time. ज्यादा सीडलिंग्स और छोटे-छोटे पौधे पेड़ के प्रोड्यूस किए जा सकते हैं कम समय में, मिनिमम रिसोर्सेस एंड मटेरियल्स। और हमारे पास अगर मिनिमम रिसोर्सेस है, मटेरियल है तो भी रिसोर्सेस इन the sense मिट्टी, आ, पानी, जो भी चीज चाहिए वो। अगला देखो क्या है, usually plants produced by tissue culture and genetic modified techniques are disease free. ये डिसीज फ्री होते हैं। Plantlet produced by tissue culture of the meristem are virus free, ये वायरस फ्री भी होते हैं। अब देखो ये अच्छा सातवां पॉइंट अच्छा समझना, embryos form by conventional hybridization. पुरानी जो हाइब्रिडाइजेशन की टेक्निक थी, कन्वेंशनल मतलब जो पहले से चला आ रहा था, कन्वेंशनल मतलब जो पहले से चला आ रहा था टेक्निक, बिटवीन टू और मोर वैरायटीज में not grow fully for some reason. अब जो कन्वेंशनल हाइब्रिडाइजेशन की टेक्निक थी उससे जब हम उगाएँगे तो वो पूरी तरीके से ग्रो नहीं कर सकता कुछ रीजंस के कारण, मगर, मगर however embryos produced by tissue culture technique always complete their growth. तुम्हें समझ आ गया होगा शायद। अगला देखो क्या है, रेयर एंड इंडेंजर्ड प्लांट, जो मतलब डेंजर में है और जो खत्म होने वाला है, थोड़ा बहुत ही बचा है, can be grown by tissue culture. वो टिश्यू कल्चर से वापस ग्रो किया जा सकता है और इनको खत्म होने से बचाया जा सकता है। अब देखो आठवां पॉइंट क्या है, सिमिलरली, मतलब आठवां पॉइंट ही कंटिन्यू है, similarly various plants and seeds of such plants can be preserved by tissue culture and those varieties can be protected. तो बहुत सारे ऐसे पेड़ पौधे ना जो खत्म होने वाले हैं, उनके वैरायटी को प्रोटेक्ट किया जा सकता है टिश्यू कल्चर द्वारा। समझ आया? क्वेश्चन नंबर पांच है, नर्सरीज आर नेसेसरी फॉर। तुम्हें इसका आंसर कमेंट्स में बताना है, चैनल को Subscribe करना है, लाइक करके अपने अटेंडेंस भी लगानी है। आगे बढ़ते हैं, rare and endangered plants can be protected from extinction with the help of dash. नीचे कमेंट्स में जवाब दे देना। अगला जो हमारा टॉपिक है जिसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं वो है एग्री टूरिज्म। एग्री मतलब एग्रीकल्चर, टूरिज्म मतलब इसका जाना। If sufficient land is available, अगर तुम्हारे पास सफिशिएंट लैंड है, the emerging field of agri tourism would be a good business. समझाता हूं मैं आपको। Plantlets of flowering, medicinal, ornamental, जिसको सजावट के लिए इस्तेमाल किया जाता है, vegetable plants and fruit trees are, and by growing some of the plants fully a self sufficient agri, agri tourism centre can be developed. इस तरीके के कुछ पेड़ जो मैंने अभी आपको बताया, उससे हम क्या कर सकते हैं, एक एग्री टूरिज्म का एक जमीन पे माहौल बना सकते हैं, गार्डन की तरह, जहां पे लोग एग्रीकल्चर पे घूमने आएंगे। देखो mango, chikoo, guava, coconut, custard apple and some other regional fruit trees.
ये सब हम उगा सकते हैं। शेड गिविंग लोकल और एग्जॉटिक अट्रैक्टिव प्लांट्स, तो ऐसे काफी बड़े-बड़े पेड़ होते हैं जो शेड दे रहा है, वहां पे हमें जाना पसंद होता है। देखो अभी तुम्हें शायद जाना पसंद ना हो, अभी तुम्हें पीवीआर जाना पसंद हो मूवी देखने, वाटर पार्क जाना पसंद हो, लेकिन एक टाइम आएगा जब तुम्हें मेरे एज के तुम हो जाओगे, 22 साल, 23 साल, 24 साल, तो तुम्हें भी लगेगा यार कुछ शांति वाले जगह पे जाते हैं। जब तुम पैसे कमाने लगोगे ना तुम्हें लगेगा आप शांति चाहिए। याद रखना है बात अपने भाई की। आगे बढ़ते हैं बच्चों, ornamental and flowering plant. Ornamental मतलब वो पेड़ जो सजावट के लिए नॉर्मल लगाए जाते हैं, और फ्लावरिंग प्लांट्स, ठीक है। बटरफ्लाई गार्डनिंग, इसके अलावा medicinal plant growth, organic vegetable and fruits, तुमने देखते हो ऑर्गेनिक बहुत महंगा आता है, इसका किया जाता है इस्तेमाल, तो ये सब एग्री टूरिज्म में आता है। ये सब हम यूज कर सकते हैं अगर हमारे पास सफिशिएंट लैंड है तो इन सबको ग्रो कर सकते हैं। देखो dash involves an agriculturally based operation और activity that brings visitors a farm और अ ranch, to a farm और अ रैंच। तो मैं नीचे कमेंट्स में जवाब देना है इसका। अगला टॉपिक हाजिर हो चुका है, that is animal husbandry. मतलब किसी का पति जानवर नहीं है इसका मतलब, ठीक है। एनिमल हस्बेंड्री मतलब होता है जानवर को पालना। क्यों बताता हूं मैं तुम्हें। In India animal husbandry is practice for milk production and for using cattle as helping in farming operations. Simple है। मिल्क प्रोडक्शन के लिए एनिमल हस्बेंड्री का इस्तेमाल किया, मतलब किया जाता है, और कैटल फार्मिंग के लिए यूज किया जाता है। Cow and buffalo are raised for milk. Cow buffalo मतलब भैंस, इनको क्या किया जाता है, गाय भैंस को दूध के लिए पाला जाता है। इसके अलावा bulls and male buffaloes are used for pulling heavy loads. Bullocks मतलब बैल का इस्तेमाल किया जाता है हैवी लोड को पुल करने के लिए। Local Indian varieties of cow like Sahiwal, Sindhi, Gir, Lal Khanderi, ठीक है, कांदरी, हाँ सही है, कांदरी, देवनी, इसके अलावा खिलारी, खिलारी, ओके, दांगी, एक्सेट्रा। ये सब क्या है, local Indian varieties of cow है। अब इसके अलावा देखो तुम्हें क्या है, exotic varieties like Jersey, brown Swiss, इसके बाद है तुम्हारा Holstein etcetera kept for their milk. ये एग्जॉटिक वैरायटीज है जिसको हम मिल्क के लिए रखते हैं। नॉर्मल हो गया और ये एग्जॉटिक हो गया। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, proper care of cattle is necessary for clean and high yield of milk. Proper care करना चाहिए हमें कैटल्स का। इसके अलावा अब बैलेंस्ड डाइट, इनको एक बैलेंस्ड डाइट देना पड़ेगा जो इंक्लूड करता है सारा कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ फूड, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूएंट सही है spelling, of food should be given to the cattle. It must include fibre rich coarse food, fodder and sufficient water. जो भी जानवर को खाना दिया जाता है वो बैलेंस्ड होना चाहिए, तभी आपको मिल्क मिल पाएगा। The cattle shed should be clean and dry with proper ventilation of the roof. अब ये जो कैटल शेड है वो क्लीन होना चाहिए, ड्राई होना चाहिए और वहां पे प्रॉपर वेंटिलेशन हो के हवा आ सके। फिर देखो यहाँ पे इनका प्रॉपर वैक्सीनेशन भी जरूरी है और आठवां सवाल का आंसर देना भी जरूरी है। Exotic variety of cow is dash, इन सब में से कौन सा है तुम्हें नीचे कमेंट्स में जवाब देना है।
अब हम हमारे अगले टॉपिक पे जा रहे हैं जिसका नाम है पॉल्यूटरी फार्मिंग। देखो ये सब छोटा छोटा टॉपिक है तुम्हारे टेक्स्ट बुक में, मैं तो सोचा था नहीं पढ़ाता हूँ, बोला चलो ना भी तो लेना है, ले लेते हैं। सेरीकल्चर मैं प्लान कर रहा हूँ, अभी भी मेरे मन में चल रहा नहीं पढ़ाने का, बट देखते वहाँ सेरीकल्चर तक पहुँचते पहुँचते rearing of egg and meat yielding chicken is called as poultry farming. अगर हम एग देने वाले, रेयरिंग मतलब होता है पालना, ठीक है, काटना नहीं, ठीक है, रेयरिंग मतलब होता है पालना, एंड मीट यील्डिंग जहां से हमें मीट मिल सकता है, ऐसे चिकन्स को जब हम मुर्गियों को जब हम पालते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, मुर्गी या फिर कोई और पक्षी, पॉल्यूटरी फार्मिंग। यहाँ पे देखो, the objective behind the development of new hybrid varieties from a cross between Indian variety like Aseel and exotic variety like Leghorn are as follow. Simply बोला जा रहा है कि हाइब्रिडाइजेशन करके हम कैसे क्या करते हैं। तो देखो यहाँ पे दो अलग अलग पक्षियां हैं, ठीक है, मुर्गे मुर्गियां हैं। अब इनका हम क्या करते हैं, हम इनसे एक नया वैरायटी लाते हैं। देखो, to produce good quality chickens in large number, to develop the ability to withstand high temperature. हम इनके बीच में हाइब्रिडाइजेशन क्यों करते हैं, तो ये रीजन है इसके पीछे का। To use by products of agriculture as poultry feed etcetera, ठीक है, बाय प्रोडक्ट का हम यूज करते हैं ऑफ एग्रीकल्चर और उसको पोल्ट्री फीड में इस्तेमाल करते हैं। देखो रोड आइलैंड रेड, ये एक प्रकार है, एक प्रजाति है। न्यू हैम, हैम्पशायर, ठीक है, हैम्पशायर, हैम्पशायर, शायर, ठीक है, New Hampshire, Plymouth Rock, Black Rock are varieties of chicken reared for egg as well as meat. Simple, इनको हम पालते हैं अंडे के लिए एज वेल एज मीट के लिए। लेयर्स मतलब जो अंडे देते हैं, chicken raised for egg, Leghorn, मिन, मिनो, मिनोरका, ठीक है, एंकोना, एंकोना, एकोना, ठीक है, लेमैन। तो प्रोनाउंसिएशन का अपना थोड़ा दिक्कत है, बट तुम्हें आता है सही से कर लेना, तुम गूगल प्रोनाउंसिएशन यूज कर सकते हो और परफेक्ट लिए, लेकिन उनका अलग ही चलता है अंग्रेज वाला, ठीक है। बॉयलर जिसको हम लोग चिकन के लिए इस्तेमाल करते हैं, रेस्ट फॉर मीट मतलब ब्रह्मा, लॉन्ग, कॉकिन, असील, खत्म। बस हमें ये देखना है कि हम बॉयलर्स कौन सा, लेयर्स कौन सा है, दैट्स इट. हाइब्रिडाइजेशन हम क्यों करते हैं, तीन रीजंस मैंने आपको बता दिया पोल्ट्री फार्मिंग का। अगला जो हमारा वो है सेरीकल्चर। सेरीकल्चर मतलब सिल्क का प्रोडक्शन करना। देखो there are four stages in the life cycle of a silk worm. हमें सिल्क वॉर्म के लाइफ साइकिल को समझना पड़ेगा, तभी हमें समझेगा कि सिल्क से, सिल्क वॉर्म से हम सिल्क कैसे निकालते हैं। Life cycle of the silk moth, egg, larva, pupa and imago. अच्छा समझा। Mating of two adult male female moth, दो मेल एंड फीमेल मॉथ है जिसका हम मेटिंग कराते हैं, जिससे क्या होता है, egg laid by the female moth. Female moth क्या करती है, बहुत सारे एग देती है। Larva hatching out of eggs are released on mulberry plant. तो ये जो भी एग से निकल रही है लार्वा, उसको हम लोग मलबरी प्लांट पे देते हैं कि वो थोड़ा खा पी सके, ठीक है। और उसके बाद क्या होता है, the larva winds this thread around itself. तो जो लार्वा प्रोड्यूस होगा, ठीक है, वो क्या करता है, अपने बाजू में सिल्क का थ्रेड पूरा उसके ऊपर वाइंड होता है, वाइंड मतलब लपेटा होगा, to form cocoon such that pupa stage, ये प्यूपा स्टेज में जाएगा। The cocoon may be spherical in shape, cocoon भी बोलते हैं इसको, कुकून, ठीक है, may be in spherical in shape मतलब गोल गोल हो सकता है। The larva inside the cocoon matures to form imago adult moth. अब ये खुद को मैच्योर करता है जो उसके अंदर लार्वा है, और वो क्या फॉर्म करता है फिर एडल्ट मॉथ फॉर्म करता है, और फिर इससे तुम्हें एक नया मॉथ मिल जाता है। सिंपल है, ये है life stage of a silkworm. अभी इसमें हम इसके बीच में हमें सिल्क कैसे निकालना है वो समझना। एक दिया कमर्शियल प्रोडक्शन ऑफ सिल्क हमें समझना है, पीछे लिखा हुआ देखो, एक दिया किसने, हमारे मॉथ ने, फीमेल मॉथ ने। उसको हम लोग क्या करते हैं, मलबेरी प्लांट पर रख देते हैं। Larva hatched out of the eggs feeding on mulberry plant, larva बाहर निकलेगा और वो क्या करेगा, इसके ऊपर फीड करेगा मलबेरी प्लांट पे, उसको खाएगा न्यूट्रिएंट्स के लिए। अब उसी टाइम में हम क्या करेंगे, larva inside the cocoon matures to form adult moth. ये मैच्योर होता रहता है एडल्ट मॉथ बनाने के लिए, लेकिन in between them 10 days before the pupa turns into an adult, 10 दिन पहले जब प्यूपा एडल्ट बनने वाला रहेगा, the cocoons are transferred into boiling water, इसको हम बॉइलिंग वाटर में डाल देते हैं, ठीक है। Due to the boiling water the pupa dies in the cocoon and silk fibres become loose. अब क्योंकि बॉइलिंग वाटर में प्यूपा मर जाता है और उसके अंदर से क्या होता है, सिल्क फाइबर लूज हो जाता है। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो वो सिल्क को ना मेल्ट कर देगा, मतलब सिल्क का यूटिलाइजेशन हो जाएगा और वो मॉथ में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब हमें सिल्क नहीं मिलेगा। अच्छा, तो ये 10 दिन पहले किया जाता है बॉइलिंग वाटर में डालकर। दिस फाइबर्स आर अनवाउंड, इनको खोला जाता है, प्रोसेस्ड, इनको प्रोसेस किया जाता है इंडस्ट्री में, रील्ड, फिर इनको लपेटा जाता है। Various kind of fabric is woven from the silk thread, और इससे बहुत सारे प्रकार के फैब्रिक बनाए जाते हैं सिल्क थ्रेड से। Silk clothes are made from this threads, और इसी से क्या करते हैं हम लोग सिल्क थ्रेड बनाते हैं। तो that was all about sericulture. देखो ये सब पॉइंट्स बहुत सिंपल है, अगर तुम्हें फिर भी कोई भी डाउट हो तो एक एक पॉइंट को पॉल्यूटरी फार्मिंग यूट्यूब पे सर्च कर लेना, कोई भी बढ़िया सा वीडियो देख लेना 2-3 मिनट का, उससे बड़ा वीडियो बढ़िया नहीं होता, ठीक है। तीन मैक्सिमम 5 मिनट का वीडियो देखना है हर एक टॉपिक पे, उससे बड़ा कोई वीडियो नहीं देखना है, वो टाइम पास हो जाता है फिर, ठीक है। सेरीकल्चर ढूंढ लेना, एनिमल हस्बेंड्री ढूंढ लेना, ऐसे करके एक एक टॉपिक देख लेना, तुम्हें एकदम क्रिस्टल क्लियर समझ में आ जाएगा कोई एनिमेटेड वीडियो, ओके। चलिए तो यहाँ पे सारी चीजें खत्म होती है। नाइन्थ क्वेश्चन है, silk worms are cultured on which tree, तुम्हें नीचे कमेंट में इसका आंसर बताना है। और मेरे प्यारे बच्चों का चैनल पर नया हो तो Subscribe कर लेना, वीडियो को शेयर कर देना। एंड हाँ, ये चैप्टर भी हो गया खत्म। अब हमारा बचा है नाइन्थ स्टैंडर्ड का दो चैप्टर, एक है चैप्टर नंबर 14, एक है चैप्टर नंबर 18। 15 तारीख से पहले मैं उसको कर दूंगा खत्म। मैं इतना खुश क्यों पता है भैया, क्योंकि हमको बहुत काम है, लेकिन फिर भी हम ये खत्म कर लिए तो हम खुश हो रहे हैं। Thank you so much for watching this video. मैं चाहता हूं कि हमारी चैनल को ग्रो करके ऐसे ये फ्री पे जो ये कंटेंट दिया है सब तक पहुंच जाए।
अनअकैडमी पे हमारे लेक्चर स्टार्ट होने वाले अगले महीने में पांच घंटे फ्री ऑफ कॉस्ट तुम्हें लाइव लेक्चर्स लेके पढ़ाने वाला हूं। तुम नीचे कमेंट करके बता सकते हो कौन सा टॉपिक तुमको पढ़ना है, तुम्हारे एग्जाम में क्या हार्ड जा रहा है, सब चीजें तुम मुझे बता सकते हो और हम सबको आसान बनाएंगे और बहुत मजे से पढ़ेंगे। Thank you so much for watching this video, joining this lecture and description में जो लिंक्स दिए उनको चेक कर लेना। अनअकैडमी के फ्री क्लास में आ सकते हो और हमारा पर्सनल मेंटरशिप ले सकते हो और साथ ही साथ तुम जो कर सकते हो वो है क्या बोला था, इजी लर्निंग और एसजे टॉक्स को Subscribe. हैप्पी लर्निंग। वीडियो बंद करता है।